आज मैं आपको photoshop में complex background remove करने के लिए बेस्ट थ्री प्रोसेस दिखाऊंगा। ओके, तो मेरा नाम सौतम और आप देख रहे हैं soutamfc। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये इमेज है और ये जो बैकग्राउंड है स्काई है, इसको रिमूव करेंगे। ओके, तो सबसे पहले इसका एक कॉपी बना लेता हूँ, just for backup purpose, control J press करके। ओके, और इसको टर्न अप कर देता हूँ बैकग्राउंड को। ओके, अभी पहला जो प्रोसेस है, सिलेक्ट में जाएंगे और इधर से कलर रेंज को चूज़ करेंगे। ओके, और इधर जो सिलेक्ट ऑप्शन है इसमें आप सैम्पल कलर चूज़ करेंगे। ओके, और इधर से सैम्पल कलर लेंगे ब्लू, क्योंकि हम लोग ब्लू को रिमूव करेंगे और फाजीनेस को इंक्रीज़ करेंगे। ओके, जब पूरा सिलेक्ट हो जाएगा ब्लू तब हम लोग छोड़ देंगे। ओके, और सिंपली डेल की प्रेस करके आप बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए, ठीक है, देखिए सक्सेसफुली बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। तो पहला प्रोसेस यही है। तो हम लोग अभी देखेंगे दूसरा प्रोसेस। ओके, तो ये देखिए ये इमेज, और सेकंड स्टेप जो है हम लोग जाएंगे Background Eraser tool. Okay, इधर से देखिए इरेजर टूल और इसके ऊपर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक, और Background Eraser tool को चूज़ करेंगे। ओके, और इसका टॉलरेंस को अगर कम रखेंगे तो ये पहले तो इसको डिसकंटिन्यूअस को चूज़ करना है। ओके, और टॉलरेंस अगर आप कम रखेंगे तो ये पूरा पूरी रिमूव नहीं होगा। ओके, तो थोड़ा सा टॉलरेंस को इंक्रीज़ करना होगा। ओके, आपको देखना होगा कितना में ये पूरा क्लियर हो रहा है। ओके, अभी भी नहीं हो रहा है तो थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर लेता हूँ। अभी लगता है हो जाएगा, देखिए। तो देखिए बैकग्राउंड सक्सेसफुली रिमूव हो चुका है। ये था सेकेंड प्रोसेस, और फाइनली जो थर्ड प्रोसेस है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो फर्स्ट हम लोग जाएंगे चैनल्स में। ओके, और इसको डिलीट कर देता हूँ, पहले काम किया है इसलिए ये है। तो क्या करेंगे, ब्लू को एक, जो ब्लू चैनल है इसका एक कॉपी बना लेंगे। ओके, और इसका थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट ऐड करेंगे इसमें, ठीक है। वाइट और वाइट हो जाएगा और ब्लैक और ब्लैक हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोगों को जाना है इमेज में, एडजस्टमेंट और लेवल्स, ओके। उसके बाद वाइट को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है और ब्लैक को भी थोड़ा सा और ब्लैक करना है, ओके। अभी ओके कर देंगे, ओके। अभी जस्ट कंट्रोल प्रेस करके ये जो थंबनेल है ब्लू कॉपी, इसका ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए पूरा सिलेक्शन हो गया। पहले इसको टर्न अप, टर्न ऑन कर देंगे और इसको टर्न अप करेंगे। इसका कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसे डिलीट भी कर सकते। अभी लेयर्स में बैक आएंगे और सिंपली आप डेल की प्रेस करके डिलीट कर सकते हैं, ओके। ये देखिए बैकग्राउंड सक्सेसफुली रिमूव हो चुका है। तो यही था best three process background remove करने के लिए। तो आई होप आपका ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं जब इस तरह का एडिटिंग रिलेटेड वीडियो और फोटोग्राफिक रिलेटेड वीडियो लाऊंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और सबसे पहले आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।